Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. Jharkhand के डिस्ट्रिक्ट को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और ये पेड क्लास का ही लेक्चर है, लेकिन इसे यूट्यूब पर ही अपलोड किया जाएगा। मतलब सभी के सभी 24 डिस्ट्रिक्ट के लेक्चर यूट्यूब पर भी अपलोड किए जाएंगे। इसका पीडीएफ आप आसानी से एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आप पेड क्लास में एनरोल्ड हों या फिर ना हो। ओके, तो ये जो टॉपिक है, आपने जितना jharkhand gs पढ़ रखा है, समझिए उसका एक समरी है। किसी भी डिस्ट्रिक्ट के लिए जो भी इंपॉर्टेंट डेटा होता है उन सभी टॉपिक से निकाल कर इसको समझाया जा रहा है, बताया जा रहा है। ओके, तो आप देखेंगे कि 24 डिस्ट्रिक्ट पढ़ने के बाद jharkhand gs का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है या इंपॉर्टेंट डेटा है वो आपने याद कर लिया है, वो आपने समझ लिया है। ओके, तो जब आप jharkhand gs पढ़ेंगे, ये झारखंड के डिस्ट्रिक्ट को पढ़ेंगे, तो इसमें क्या-क्या आपको बताया जाएगा। ओके, इसमें जो है सभी डिस्ट्रिक्ट की जो इस्टेब्लिश्ड ईयर है, इसकी स्थापना कब, कब हुई है, स्थापना, एरिया, पॉपुलेशन, सिर्फ पॉपुलेशन नहीं, चाहे वो सेक्स रेशियो हो, लिटरेसी रेट हो, या फिर वैसा कोई सेंसस का फिगर जिसके लिए वो पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट कोई स्थान रखता हो, उसे बताया जाएगा। मतलब यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे सेंसस 2011 का इंपॉर्टेंट डेटा। ओके, फिर विधानसभा, लोकसभा, अनुमंडल, प्रखंड, शिक्षण संस्थान, शिक्षण संस्थान, फॉरेस्ट, रिवर, वाटरफॉल, हॉट स्प्रिंग जो गर्म जलकुंड होता है, मिनरल्स, जो टूरिस्ट प्लेसेस हैं, टूरिस्ट प्लेसेस। अब इसमें जो है टूरिस्ट प्लेसेस में इसमें मंदिर आ जाएगा, ओके, किला आ जाएगा, फोर्ट, ये हो गया, या फिर कोई पार्क है, किसी तरह का उद्यान है, मतलब वो टूरिस्ट अट्रैक्शन में आ जाता है, पर्यटन स्थल के कैटेगरी में आ जाता है, तो उसे यहाँ बताया जाएगा। ओके, फिर परियोजनाएं जैसे कि सिंचाई परियोजना, वो बताया जाएगा, परियोजना खासकर सिंचाई परियोजना। Okay, important person, important person, और सबसे इम्पोर्टेंट ये जो फोर्टीन्थ नंबर है, इकोनॉमिक सर्वे या फिर इम्पोर्टेंट रिपोर्ट। ओके, अब इकोनॉमिक सर्वे में क्या पढ़ाया जाएगा? जब आप इकोनॉमिक सर्वे ओपन करेंगे तो हर डिस्ट्रिक्ट के बारे में कुछ ना कुछ वहाँ दिया रहता है। जैसे कि इस लेक्चर में आप हजारीबाग के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो हजारीबाग के संदर्भ में जो भी इंपॉर्टेंट डेटा है इकोनॉमिक सर्वे में वो आपको बताया जाएगा। कोई इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जिसमें कि हजारीबाग एक इंपॉर्टेंट स्थान रखता है तो वो बताया जाएगा। ओके, तो इसलिए मैंने यहाँ लिखा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट इकोनॉमिक सर्वे। जैसे कि कल टेलीग्राम में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि झारखंड में कितने एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं। ओके, तो कौन कौन सा उसमें आता है, कौन सा नहीं आता है, तो ये हर डिस्ट्रिक्ट को पढ़ाते समय बताया जाएगा। ठीक है, जैसे कि नोटिफाइड डिस्ट्रिक्ट होता है, नोटिफाइड प्रखंड होता है, तो ये सभी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट को पढ़ाते समय बताया जाएगा। ओके, ये हो गया। इसमें और भी हैं, जैसे कि जो ग्रामीण स्तर का स्थानीय प्रशासन होता है वो बताया जाएगा। फिर शहरी जो प्रशासनिक निकाय होते हैं, यूनिट होते हैं, वो बताया जाएगा, जैसे कि नगर निगम हो गया। ओके, तो ये सभी डेटा बताया जाएगा। और आप जानते हैं कि ये सभी डेटा एग्जाम के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अच्छे से इसको समझिए और कोशिश करना है कि क्लास के दौरान ही सब कुछ याद हो जाए। जब आप ये सब पढ़ना शुरू करेंगे तो हो सकता है कि आप अगर फैमिलियर नहीं हैं तो हो सकता है आपके दिमाग में आए कि इतना सारा डेटा कैसे याद होगा। दो तीन दिन क्लास करने के बाद आप जो है ये महसूस कर पाएंगे कि जितना आपने पढ़ रखा है वो बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे कि आज मैं जो बता रहा हूँ, कल वाले लेक्चर में भी ये रिपीट रिपीट होगा। ओके, कहीं ना कहीं वो रिकॉल मैं करवाता रहूँगा। तो याद करने का जो टेंशन है वो छोड़ दीजिए। ठीक है, बस जितना समय आप लेक्चर देख रहे हैं बस कोशिश कीजिए कि वो पूरा का पूरा टाइम आपका ध्यान यहीं पर रहे। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Hazaribag District.
हजारीबाग, ये जो है हजारीबाग, इसका उपनाम है, इसको सात पहाड़ियों से घिरा शहर भी कहा जाता है और हजार बागों का शहर भी कहा जाता है। तो ये आप याद रखेंगे, ये सब डायरेक्टली पूछता है एग्जाम में। सात पहाड़ियों से घिरा शहर या फिर हजार बागों का शहर। ओके, ये जो हजारीबाग है ये किस प्रमंडल में आता है? उत्तरी छोटा नागपुर। ये जो है ये उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में आता है। इसमें टोटल सात जिले हैं और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर हजारीबाग में है। इसका हेडक्वार्टर हजारीबाग में। ओके, इसकी जो बाउंड्री है इसे हम लोग देखते हैं। ओके, की बाउंड्री की बाउंड्री, इसके लिए मैप हमें देखना पड़ेगा, तब जाके आप अच्छे से समझ पाएंगे। ओके, यहाँ देखिए, इसमें इसकी जो चौहद्दी है ऐसे समझना हमें। नॉर्थ में, नॉर्थ में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये कोडरमा है, लेकिन कोडरमा के साथ साथ ये जो एरिया है ये क्या है? ये बिहार का डिस्ट्रिक्ट है, इसको बोलते हैं गया। ओके, तो नॉर्थ में एक तो हो जाएगा कोडरमा और गया, ये बिहार का डिस्ट्रिक्ट है। ओके, ईस्ट में, ईस्ट में गिरिडीह होगा और बोकारो हो, हो जाएगा, गिरिडीह और बोकारो। ओके, साउथ में, साउथ में रामगढ़ होगा। ओके, फिर वेस्ट में, वेस्ट में चतरा और रांची हो जाएगा।
चतरा और रांची। ओके, अब हो सकता है कि इसमें भी आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो कि जो रांची है वो साउथ में होगा ना कि वेस्ट में होगा। तो एक चीज़ आप और जान लीजिए कि जो भी डेटा यहाँ बताया जा रहा है आपको वो कम्प्लीटली जो गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट होते हैं, चाहे इकोनॉमिक सर्वे हो गया, सेंसस हो गया, उन्हीं सब डॉक्यूमेंट से बताया जा रहा है, किसी बुक का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये सेंसस में मेंशन की, सेंसस 2011 में मेंशन किया गया है। ओके, तो यहाँ पर सारांश ये निकलता है कि जो हजारीबाग है ये झारखंड के, झारखंड के कितने डिस्ट्रिक्ट हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, टोटल छः डिस्ट्रिक्ट हैं झारखंड के। ओके, तो झारखंड के छः डिस्ट्रिक्ट हैं और बिहार के साथ भी इसकी सीमा लगती है। बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है गया, बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है गया। ओके, तो जो गया है ये हजारीबाग, कोडरमा और चतरा, ठीक है, हजारीबाग, हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, साथ ही साथ पलामू के साथ भी इसकी बाउंड्री शेयर होती है गया का। झारखंड के चार जिले हैं। ओके, ये हो गया इसका बाउंड्री। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग इतिहास का पार्ट देखते हैं, ठीक है, क्योंकि हजारीबाग बहुत ही बड़ा डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था ना। हजारीबाग से ही गिरिडीह अलग हुआ है, हजारीबाग से ही बोकारो अलग हुआ है। बोकारो हालांकि गिरिडीह से अलग हुआ बाद में, लेकिन इसी में ही काउंट कर सकते हैं आप। फिर कोडरमा है, रामगढ़ है, चतरा है, तो बहुत ही बड़ा डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था। तो इसका जो इतिहास है ये हम लोग शॉर्ट में समझते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम हम लोग नहीं लगाएंगे। देखिए ये जो एरिया हजारीबाग का, अगर कभी एग्जाम में आ जाए कि हजारीबाग का जो एरिया है ये आ, मगध के समय का कौन सा राजा था जिसके ये कार्य क्षेत्र में आया था, कंट्रोल में आया था, तो मगध के शासन में दो राजा थे, एक जरासंध और एक महापद्मनंद। महापद्मनंद जिन्होंने नंद डायनेस्टी को एस्टेब्लिश किया था, ये हो गए। फिर मौर्य काल में अशोक के समय ये जो है उनके कार्य क्षेत्र में आ गए थे। तो ये नाम आपको सिर्फ याद रखना है। जैसे कि मगध की बात की जाए, मगध वाला जो एरिया था तो इसमें जरासंध, जरासंध हर एक डायनेस्टी के पहले, ओके, फिर महापद्मनंद, महापद्मनंद जिन्होंने नंद डायनेस्टी को एस्टेब्लिश किया था, ओके। फिर हम लोग अगर बात करेंगे मौर्य काल की, हालांकि ये मगध वाला ही एरिया आता है, तो इसमें नाम आता है अशोक का। अशोक के शासनकाल में ये जो एरिया है उनके अधीन था, ठीक है। फिर कलिंगा के एक राजा हुए थे खारवेल, उनका भी नाम आता है, कलिंगा के राजा खारवेल। ओके, तो इनके शासनकाल में भी ये जो है उनके अधीन आया था। फिर गुप्त वंश में जब समुद्रगुप्त दक्षिण की ओर जा रहे थे तो ये झारखंड के क्षेत्र से होते हुए गए थे, तब जाकर ये जो हजारीबाग का क्षेत्र है उनके टच में आया था, उनके कांटेक्ट में आया था। तो समुद्रगुप्त का भी नाम आता है यहाँ पर। ओके, समुद्रगुप्त जब ये दक्षिण की ओर जा रहे थे, ठीक है। एक चीनी यात्री थे जो कि बौद्ध भिक्षुक थे, वो नालंदा जाने के दौरान झारखंड के क्षेत्र से होकर गुजरे थे। उनका नाम क्या था? इत्सिंग। चीनी यात्री इत्सिंग, ऐसे लिखा जाएगा इत्सिंग। ये जो है बौद्ध भिक्षुक थे। ओके, ये हो गया। फिर नागवंश के शासन काल में भी ये जो है नागवंशियों के अधीन था। नागवंश का तो कार्य क्षेत्र जो था उनका पूरा का पूरा छोटा नागपुर था, उन जो कि उनके अधीन था। ओके, तो ये हो जाएगा पूरा नागवंश जो है नागवंश के अधीन ये क्षेत्र रहा था। ओके, अब हम लोग बात करते हैं मध्यकाल। ये तो हो गया थोड़ा सा एंशिएंट हिस्ट्री। ओके, अगर मध्यकाल की बात की जाए तो यहाँ पर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट राजा होते हैं जिनके अधीन हजारीबाग का क्षेत्र आया था। तो एक तो आपको याद रखना है कि पूरा का पूरा झारखंड जो है वो तुर्की और अफगानी जितने भी मुस्लिम शासक थे तो उनके कंट्रोल के ये बाहर था, एक तरह से स्वतंत्र ही ये झारखंड क्षेत्र था। कुछ आ, दिल्ली सल्तनत के शासकों के सैनिक यहाँ पर आए थे, कुछ शासक भी यहाँ पर आए थे, लेकिन झारखंड का क्षेत्र उनके अधीन नहीं आ पाया था। तो अगर बात किया जाए कि जो मुस्लिम शासक थे, कौन से मुस्लिम शासक के दौरान झारखंड का क्षेत्र उनके अधीन आया था, तो मुगल का नाम आता है। आपको याद होगा कि अकबर के जो सेनापति थे शाहबाज खां, उन्होंने यहाँ पर आक्रमण किया था। तो हजारीबाग उस समय छोटा नागपुर का ही हिस्सा हुआ करता था। ओके, तो कभी भी इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कि हजारीबाग जो है सबसे पहले किस मुस्लिम शासक के अधीन आया था, तो अकबर का नाम आता है, अकबर के सेनापति शाहबाज खां।
हजारीबाग का क्षेत्र सर्वप्रथम मुगल काल में मुस्लिम शासकों के अधीन आया था, अधीन आया था। और इसलिए आपको छोटा नागपुर भी याद रखना है। ओके, तो यहाँ पर अकबर हो जाएगा और इनके सेनापति कौन? शाहबाज खां। शाहबाज खां, इन्होंने जो है शाहबाज खां ने 1585 में झारखंड के क्षेत्र में आक्रमण किया था। उस समय हजारीबाग छोटा नागपुर का ही क्षेत्र हुआ करता था। तब 1585। ओके, और ये पूरा का पूरा छोटा नागपुर का क्षेत्र जो है ये कोकरा के नाम से जाना जाता था। ये जो है कोकरा के नाम से जाना जाता था, इस तरह से ये लिखाता है। ठीक है, फिर इब्राहिम खां, इब्राहिम खां जो कि नूरजहां के भाई थे, इब्राहिम खां ये जो है दुर्जन साल को गिरफ्तार करते हैं, ग्वालियर के जेल में जो है इनको बंद किया जाता है। तो हजारीबाग का नाम उसमें आएगा। देखिए अब जो क्वेश्चन का लेवल आता है ना, उसके हिसाब से आपको ये सब पढ़ना पड़ेगा, इतना डीप में जो है जानना होगा। इब्राहिम खां अरेस्टेड दुर्जन साल। दुर्जन साल जो थे ये नागवंशी राजा थे, छोटा नागपुर के छियालीसवें राजा थे, फोर्टी सिक्स्थ। बारह साल जो है ये ग्वालियर के जेल में रहे थे। फिर इनको छोड़ा गया था। कैसे छोड़ा गया था? जहांगीर के समय नकली और असली हीरे की पहचान करनी थी, इनको बुलाया जाता है। ठीक है, छः हज़ार रुपये वार्षिक मालगुजारी देने के शर्त पर जो है इनको रिहा किया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया इब्राहिम खां के कंट्रोल में ये क्षेत्र आया था। उसके बाद उसके बाद सोलह सौ बत्तीस में सोलह सौ बत्तीस में छोटा नागपुर का जो क्षेत्र है ये जो है बिहार के गवर्नर को जागीर के तौर पर दे दिया गया था।
छोटा नागपुर बिहार के सूबेदार कहा जाता था उस समय गवर्नर को। गवर्नर को जागीर के रूप में दे दिया गया था। उस समय एक एनुअल पेमेंट भी रखा गया था, एक लाख छत्तीस हज़ार देना है गवर्नर को। ओके, बाद में ये अमाउंट बढ़ा दिया गया था। ये सोलह सौ बत्तीस में एक लाख छत्तीस हज़ार था, ये बढ़ कर के छत्तीस में कर दिया गया था एक लाख इकसठ हज़ार वार्षिक। ओके, फिर जब मुगल शासक मोहम्मद शाह का टेन्योर चल रहा था तो उनके कार्यकाल में सरबुलंद खान ने झारखंड में आक्रमण किया था। मोहम्मद शाह, इनका टेन्योर क्या था? सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ पैंतालीस। तो मोहम्मद शाह के कार्यकाल में सरबुलंद खां, ये बिहार के गवर्नर थे, है ना। ये जो है गवर्नर ऑफ बिहार, ये अटैक करते हैं झारखंड में उस समय जो छोटा नागपुर के राजा थे। ये हो गए। फिर फखरुद्दौला, फखरुद्दौला ये भी जो है बिहार के गवर्नर थे और इन्होंने भी जो है झारखंड में आक्रमण किया था। कब? 1731। ये भी क्या थे? Governor of Bihar. ओके, और इन्हीं के कार्यकाल में जब फखरुद्दौला बिहार के गवर्नर थे तो इन्हीं के समय अलीवर्दी खां, अलीवर्दी खां और रामगढ़ के जो राजा थे, रामगढ़ के राजा, इनके बीच जो है मतभेद हुआ था सत्रह सौ पैंतीस में। क्यों? रामगढ़ के जो राजा थे उनको जो मालगुजारी देना होता था बारह हज़ार छः सौ, तो इसी अमाउंट को लेकर हुआ था। ओके, बारह हज़ार छः सौ, ये अमाउंट याद रखिएगा, ईयर याद रखना है, और अलीवर्दी खां रामगढ़ के राजा। ठीक है, तो पूरा का पूरा जो मध्यकाल था, तो इस समय जो इम्पोर्टेंट राज्य थे इस क्षेत्र में वो कौन-कौन से क्षेत्र थे?
इंपॉर्टेंट स्टेट्स। ये एक रामगढ़ था, रामगढ़, कुंदा, केंदी, चाय और खड़गडीहा, खड़गडीहा। ओके, तो ये जो है इंपॉर्टेंट राज्य थे। ब्रिटिश पीरियड में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको देख लेते हैं। देखिए, इसके बाद मैं जो पढ़ाऊंगा उत्तरी छोटा नागपुर के बाकी डिस्ट्रिक्ट, तो ये हिस्ट्री को रिपीट नहीं किया जाए क्योंकि ये जो है पूरा का पूरा उत्तरी छोटा नागपुर, कुछ हद तक दक्षिणी छोटा नागपुर को भी कवर कर लेता है। तो ब्रिटिश पीरियड में अब इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक तो आपको समझना है कि जब भी ब्रिटिश की शुरुआत होती है तो हम लोग कैसे शुरुआत करते हैं कि सत्रह सौ पैंसठ में, सत्रह सौ पैंसठ में शाह आलम द्वितीय जो कि उसमें मुगल शासक थे, उन्होंने बिहार, बंगाल और उड़ीसा इन तीन राज्यों की जो दीवानी है वो अंग्रेजों को दे दी थी, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दी थी। ओके, तो सत्रह सौ पैंसठ में शाह आलम द्वितीय, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो है दीवानी, किसकी दीवानी, बिहार, बंगाल और उड़ीसा, ये किसको दे दिया गया था, ईस्ट इंडिया कंपनी को, ईस्ट इंडिया कंपनी को। इसका मतलब ये हुआ कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है अब यहाँ से जो है टैक्स कलेक्ट कर सकती है, और इसी के क्षेत्र में, बिहार के क्षेत्र में ही छोटा नागपुर आता था, छोटा नागपुर इसी में आता था, इसलिए हजारीबाग का भी नाम आ गया। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद अब यहाँ पर दो चीज़ हैं कि हजारीबाग के क्षेत्र में अंग्रेजों का आगमन सबसे पहले कब होता है, तो हम लोगों ने पढ़ा है कि राजमहल में सबसे पहले शुरुआत होती है, लेकिन वो जो एंट्री होती है राजमहल में वो बिजनेस पर्पज से होता है। ओके, कंट्रोल के पर्पज से फर्स्ट टाइम अंग्रेजों की जो एंट्री होती है वो सिंहभूम के क्षेत्र से होती है। तो इसी पर्पज से हजारीबाग में जो एंट्री होती है वो 1773 में। ओके, लेकिन ये फर्स्ट टाइम जो कांटेक्ट में आया था वो 1769 में कैमक के समय ये फर्स्ट टाइम कांटेक्ट में आता है। और उस समय उद्देश्य होता है कैमक का कि जंगल तराई का जो क्षेत्र है उसके जो कानून है उसको लागू करवाना है। ओके, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि ब्रिटिश जो है, ब्रिटिश ये फर्स्ट टाइम कांटेक्ट में, फर्स्ट टाइम कांटेक्ट किसकी बात हो रही है? हजारीबाग की बात हो रही है। ओके, तो 1769 बाई कैमक। क्यों, कैसे कांटेक्ट में आया था? जंगल तराई का जो क्षेत्र था तो उसी सिलसिले में ये आया था। जंगल तराई का जो क्षेत्र था इसी सिलसिले में कैमक के कांटेक्ट में हजारीबाग का क्षेत्र फर्स्ट टाइम 69 में आता है। ओके, ये कैमक ही है जिसको जिम्मेदारी मिलती है रामगढ़ का, पलामू का और छोटा नागपुर का, याद है ना। उसके बाद 1769 में, ओके, तो 69 में तो कांटेक्ट में आ गया। इसके बाद 71 में, 1771 में जो कैमक है इनको सेनापति बनाया जाता है। रामगढ़ जो क्षेत्र है इसका मिलिट्री कलेक्टर बनाया जाता है, मिलिट्री कमांडर भी कह सकते हैं। Kamak was made military commander, okay, of Ramgarh district, Ramgarh district. Okay, ये हो गया। अगर बोला जाए कि मराठा के समय किस शासक के अधीन ये क्षेत्र आया था या कांटेक्ट में आया था, तो मराठा का जब भी नाम आएगा तो माधव राय, माधव राव, माधव राय राव 1761 62। और जब इनका कार्यकाल चल रहा था तो रामगढ़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। रामगढ़ जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, ये हो गया। रामगढ़ के जो राजा थे तो इनके थ्रू ही छोटा नागपुर के राजा ब्रिटिश को मालगुजारी दिया करते थे। बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवानी अंग्रेजों को मिली हुई थी, तो ये लोग टैक्स भरते थे। तो छोटा नागपुर के जो राजा थे तो वो ब्रिटिश को रामगढ़ के राजा के थ्रू देते थे और उसी के एवज में रामगढ़ के राजा जो हैं वो छोटा नागपुर पर अटैक किया करते थे कि तुमने टाइम पर जो है टैक्स नहीं दिया है। तो ये बहाना हुआ करता था, इससे छोटा नागपुर का राजा परेशान होता है। ओके, रामगढ़ का राजा मुकुंद सिंह, जब उनका कार्यकाल आता है तो उनको हटा करके तेज सिंह को राजा बनाया जाता है। तो ये सब कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद रखना है, क्योंकि हजारीबाग का क्षेत्र रामगढ़ के एरिया में ही आता था और रामगढ़ का जो क्षेत्र है वो छोटा नागपुर के कांटेक्ट में था। ओके, तो रामगढ़ का राजा और छोटा नागपुर का राजा, इनमें जो है हमेशा मतभेद रहता था। क्यों रहता था? छोटा नागपुर का राजा को टैक्स, इनको जो है टैक्स देना होता था रामगढ़ के राजा के थ्रू, इस कारण से। ओके, तो ये हो गया एक। दूसरा, जब रामगढ़ के राजा मुकुंद सिंह होते हैं, रामगढ़ के राजा मुकुंद सिंह, इनको हटाकर जो है, इनको हटाकर तेज सिंह को राजा बनाया जाता है। तेज सिंह राजा बनाया जाता है। और ये तेज सिंह क्या करता है? तेज सिंह जो है ये रामगढ़ की राजधानी इचाक करता है, है ना, इचाक। हम लोग बाद में पढ़ेंगे कि इचाक से जो है रामगढ़ की राजधानी पदमा हो जाती है और पदमा जो है लास्ट कैपिटल होता है। ठीक है, ये हो गया। फिर यहाँ एक चीज़ मुझे मिला था, इसे भी आप याद रखेंगे कि छोटा नागपुर का जो पहला सिविलियन एडमिनिस्ट्रेटर था वो चैपमैन था। फर्स्ट सिविलियन एडमिनिस्ट्रेटर चैपमैन, किसका? छोटा नागपुर का। यहाँ पर क्यों बताया गया छोटा नागपुर के बारे में? क्योंकि चैपमैन के डायरेक्शन से कैमक ने बहुत सारे अभियान किए थे। ओके, तो ये चैपमैन का नाम याद रखना है। अब बस ये कंप्लीट होने वाला है। फिर यहाँ पर आता है कोल विद्रोह, क्योंकि इसके बाद हजारीबाग जिले की स्थापना हो जाएगी। ओके, अब आता है कोल विद्रोह। कोल विद्रोह जो है 1831 से 32 तक चलता है। ओके, कोल विद्रोह के बाद जब ये कंप्लीट होता है, जब ये खत्म हो जाता है, तो कोल विद्रोह का प्रसार जिन जिन क्षेत्रों में हुआ था उसे जो है एस डब्ल्यू एफ ए बनाया जाता है, south west, south west frontier agency. Okay, तो यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ कि जहाँ प्रसार हुआ था ये एस डब्ल्यू एफ ए जो है एक चीज़ और, इसका नाम जो है छोटा नागपुर हो जाता है। क्या? छोटा नागपुर। कब होता है? अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में। ओके, और शुरुआत में क्या है कि हजारीबाग को एस डब्ल्यू एफ ए के अंतर्गत रखा जाता है। पहले एस डब्ल्यू एफ ए का ही निर्माण होता है, ठीक है, उसमें हजारीबाग भी शामिल है। बाद में उन क्षेत्रों को अलग कर दिया जाता है जो कि कोल विद्रोह के प्रसार से स्वतंत्र था। तो उन क्षेत्रों में कौन-कौन एरिया शामिल है? उसमें हजारीबाग हो जाता है। और हजारीबाग एक्चुअली हजारीबाग एक जिला बनाया जाता है, इसमें शामिल होता है रामगढ़, कुंदा, केंदी, ये कुंडा भी बोलते हैं इसको, खड़गडीहा, खड़गडीहा। ओके, तो रामगढ़, कुंडा या कुंदा, केंदी, खड़गडीहा, इन सभी राज्यों को मिलाकर हजारीबाग जिला बनाया जाता है। शुरुआत में ये एस डब्ल्यू एफ ए में ही शामिल होता है, लेकिन बाद में इन क्षेत्रों को अलग किया जाता है क्योंकि यहाँ पर कोल विद्रोह का प्रसार नहीं हुआ था। ओके, फिर ये जो एस डब्ल्यू एफ ए है, बाद में ये जो बिहार के गवर्नर होते हैं उनके अधीन नॉन रेगुलेशन प्रोविंस के तौर पर यहाँ पर जो है रूल किया जाता है। ओके, अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह होता है उस समय हजारीबाग में भी इफेक्ट देखा गया था। हालांकि तुरंत यहाँ पर जो विद्रोह है संथाल विद्रोह, उसको अठारह सौ सत्तावन विद्रोह वो भी हुआ था, उसका भी प्रसार हुआ था, संथाल विद्रोह का भी प्रसार हुआ था। ये दोनों को मैंने मिक्स कर दिया ना, ये दोनों आसपास ही था। ये पहले ये याद रखिए कि संथाल विद्रोह का भी प्रसार हुआ था। ओके, दूसरा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, इसका प्रसार हुआ था। लेकिन हजारीबाग के क्षेत्र में इसका प्रसार कब होता है? ये 30 जुलाई अठारह सौ सत्तावन। ठीक है, तो ये इसका हिस्ट्री हो गया थोड़ा बहुत। और इसकी स्थापना कब हुई है? 1833 में, 1833। ओके, तो ये एक पार्ट लगभग कंप्लीट होता है। स्थापना कब है? 1833। कहीं कहीं आप देखेंगे 1834 लिखा रहता है। एक्चुअली होता ये है कि एस डब्ल्यू एफ ए बनाया गया है 33 में, और उसी समय प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है कि उन क्षेत्रों को अलग किया जाए जिसमें कोल, जहां पर कोल विद्रोह का प्रसार नहीं हुआ था। तो पहले रामगढ़ वाला एरिया हो गया, कुंडा, केंडी, खड़गडीहा हो गया, फिर बाद में हजारीबाग बनाया जाता है इनको मिलाकर। तो इसलिए 33 से 34 लिखा जाता है। ओके, तो इसे कंफ्यूज नहीं करना है। ठीक है, ये हो गया। अब देखते हैं हम लोग एरिया इसका।
एरिया। ओके, देखिए झारखंड का जो टोटल एरिया है वो कितना है? झारखंड का seventy nine thousand seven hundred sixteen sixteen मैंने बताया था फोर्टीन जो है वो इकोनॉमिक सर्वे में या झारखंड गवर्नमेंट का जो डेटा है उसे मेंशन किया हुआ रहता है। सेंट्रल गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट में आपको सिक्सटीन ही मिलेगा, चाहे वो सेंसस हो, फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट हो, सब जगह सिक्सटीन ही मिलेगा। Seventy nine thousand seven hundred sixteen square kilometre. Okay, Hazaribagh का एरिया कितना है? हजारीबाग का एरिया है three thousand triple five, three thousand triple five square kilometre. Okay, ये हो गया हजारीबाग का। अब इसमें आपको ये भी समझना साथ साथ कि सबसे ज़्यादा एरिया किसका है। नंबर एक पे रहता है पश्चिम सिंहभूम। ओके, और सबसे लास्ट में यहाँ पर बारहवें नंबर पे है हजारीबाग, और सबसे लास्ट में ट्वेंटी फोर में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? यह है रामगढ़। रामगढ़ कितना है इसका? तेरह सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर। पश्चिम सिंहभूम का कितना है? Seven double two four. Okay, तो ये एरिया हो गया। झारखंड की बात करें तो झारखंड जो है इंडिया में फिफ्टींथ प्लेस रखता है। ये क्या है? फिफ्टींथ है इन इंडिया, जबकि हजारीबाग झारखंड में बारहवां स्थान रखता है। ओके, पॉपुलेशन की बात की जाए, जनसंख्या, देखिए ये जो है ना, ये झारखंड के सभी एग्जाम में तो काम आएगा ही आएगा। अगर आप jpsc के इंटरव्यू तक पहुंचते हैं तो भी ये काम आएगा। जैसे कि आप हजारीबाग से बिलोंग कर रहे हैं या किसी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट से आप जिसमें आप बिलोंग कर रहे हैं जिससे, तो उस जिले के बारे में आप इतनी जानकारी रखेंगे, आपसे अगर कुछ पूछा जाएगा इतना बताते हैं तो एक तरह से इम्प्रेसिव रिस्पॉन्स मिलेगा, है ना। तो पॉपुलेशन जो है ये कितना है, तो पहले हम लोग देखते हैं झारखंड के लिए। झारखंड में कि, झारखंड की जनसंख्या कितनी है?
अब ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि ये जो डेटा है सेंसस का है। झारखंड की जनसंख्या है तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस, ये है। रैंक कितना है इंडिया में? फोर्टीन्थ, रैंक फोर्टीन्थ है। ओके, अलग से मैं जनगणना को पढ़ा दूंगा ना। इसमें हजारीबाग, हजारीबाग की जनसंख्या कितनी है? सत्रह लाख चौंतीस हजार चार सौ पंचानवे, सत्रह लाख चौंतीस हजार चार सौ पंचानवे। सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है वो रांची की है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या रांची, उसके बाद धनबाद, तीसरे स्थान पे आता है गिरिडीह, चौथे स्थान पे ईस्ट सिंहभूम, पांचवा पे आता है बोकारो। तो कम से कम टॉप फाइव आपको याद रखना है। ओके, सिक्स्थ में पलामू आता है, सेवन्थ में हजारीबाग आता है। तो ये कम से कम टॉप फाइव आप याद रखेंगे। इसका स्थान कितना है? इसका स्थान है सातवां। ये एरिया हो गया। अब इसमें जो है झारखंड की, ये हजारीबाग की जो जनसंख्या है, इसमें अर्बन पॉपुलेशन कितना है? इसमें जो है मतलब शहरी जनसंख्या, शहरी जनसंख्या ये कितनी है? झारखंड की बात की जाए तो 24.05%, 24.05%। हजारीबाग ये कितना हो जाएगा? 15.87%। ओके, देखिए ये सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए तो नहीं पूछता है, jpsc में अगर क्वेश्चन रहेगा तो जो इम्पोर्टेंट स्थान रखता है उसके बारे में ही क्वेश्चन पूछता है, लेकिन jpsc के अलावे जितने भी एग्जाम्स होंगे तो उसमें ऐसा क्वेश्चन रह सकता है सभी डिस्ट्रिक्ट को लेकर। ओके, ये हो गया। फिर यहीं पर हम लोग देखते हैं जो लिंगानुपात है, सेक्स रेशियो।
ये झारखंड के लिए कितना है टोटल ओवर ओवरऑल? झारखंड के लिए ये है नाइन फोर एट। अब इसमें हजारीबाग आपको देखना है, हजारीबाग ये नाइन फोर सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे आपने ये लिंगानुपात पढ़ा तो सबसे ज़्यादा किसका ये ये भी पता होना चाहिए, हाईएस्ट किसका है? पश्चिमी सिंहभूम का एक हज़ार पाँच। सबसे कम किसका है? धनबाद का, कितना है ये? नौ सौ नौ है। ओके, लिटरेसी रेट, साक्षरता दर ये कितना है झारखंड का? ये है sixty six point four one percent. Okay, Hazaribagh का कितना है? हजारीबाग का ये sixty nine point seven five percent. देखिए अगला चौबीस दिन हर दिन हम लोग एक डिस्ट्रिक्ट को पढ़ेंगे और हर दिन ये रिपीट होगा, जो आज मैं बता रहा हूँ ये कल देखेंगे आप कि रिपीट हो रहा है, रिवीजन हो रहा है। ओके, तो सब कुछ याद हो जाएगा। लिटरेसी रेट के मामले में हजारीबाग का जो रैंक है झारखंड में ये सातवां है, ठीक वैसा ही जैसा कि पॉपुलेशन में है। अब सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कौन से जिले का है? कौन सा जिला हो जाएगा? रांची। कितना है? Seventy six point zero six seventy six point zero six percent. और सबसे कम किसका है? पाकुड़। ये कितना है? Forty eight, forty eight point eight two percent. Okay, ये चीज़ है। अब देखते हैं हम लोग विधानसभा और लोकसभा, विधानसभा और लोकसभा, विधानसभा एवं लोकसभा। ओके, सबसे पहले विधानसभा, झारखंड में जो विधानसभा है उसकी संख्या कितनी है? इक्यासी। झारखंड में इक्यासी विधानसभा है। हजारीबाग में।
हजारीबाग में चार है। कौन कौन सा है? बड़का गांव, बड़का गांव, बरही, हजारीबाग, बरकट्टा। ओके, अब ये जो चार विधानसभा क्षेत्र है तो इसमें एक विधानसभा जो बरकट्टा है ये इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है अभी बताया जा रहा है आपको। देखिए 2019 का जो विधानसभा चुनाव हुआ था, ओके, 2019 का विधानसभा चुनाव, इसमें दो विधायक ऐसे थे जो कि निर्दलीय थे, इंडिपेंडेंट थे, वो किसी पार्टी से चुनाव नहीं लड़े थे। ओके, निर्दलीय। एक तो आप सभी जानते हैं सरयू रॉय, सरयू रॉय। दूसरे कौन थे? दूसरे थे अमित कुमार यादव, अमित कुमार यादव। सरयू रॉय की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, जो विधानसभा क्षेत्र था, वो था पूर्वी जमशेदपुर, जबकि अमित कुमार यादव का जो विधानसभा क्षेत्र था, मतलब जो है वो बरकट्टा। ओके, तो ये एक इंपॉर्टेंट है। और इनका क्या था? ईस्ट जमशेदपुर। ओके, ये क्या हो गया? विधानसभा हो गया। लोकसभा की बात की जाए, लोकसभा की बात की जाए तो झारखंड में कुल लोकसभा क्षेत्र कितना है? 14। ओके, 14 है। तो ये जो 14 लोकसभा क्षेत्र है इसमें शेड्यूल कास्ट के लिए एक है, कौन सा लोकसभा क्षेत्र है? पलामू। शेड्यूल ट्राइब के लिए 5 है, कौन कौन सा? खूंटी, दुमका, लोहरदगा, राजमहल और सिंहभूम। ओके, ये 5 जो हैं ये अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। कितने बच रहे हैं? टोटल 8 बच जा रहे हैं जो कि अनरिजर्व्ड हैं, ये 8 है। तो इसी में से एक है हजारीबाग, इसी में से एक है हजारीबाग। तो जो हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र है, हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र, इसमें कौन कौन से विधानसभा क्षेत्र आते हैं? यहाँ पर देखिए, अभी आपको बताया गया कि हजारीबाग में चार विधानसभा क्षेत्र हैं। कौन कौन से? बड़का गांव, बरही, हजारीबाग और बरकट्टा। तो जो बरकट्टा है इसको आप छोड़ दीजिए, बाकी जो तीन हैं वो सभी हजारीबाग लोकसभा के अंतर्गत आते हैं। ओके, तो इसमें एक तो हो गया हजारीबाग, टोटल चार विधानसभा क्षेत्र हैं, उसमें से तीन कौन सा बच रहा है? एक्सेप्ट बरकट्टा। क्यों बरकट्टा कहाँ चला गया? ये कोडरमा लोकसभा का हिस्सा है, ये जो है कोडरमा लोकसभा का हिस्सा है। ओके, दूसरा है रामगढ़। रामगढ़ में दो विधानसभा क्षेत्र हैं, एक है रामगढ़, दूसरा मांडू। ये दोनों के दोनों जो हैं हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र के हिस्सा हैं। एक रामगढ़, दूसरा मांडू, ये जो है हजारीबाग लोकसभा का हिस्सा है। ओके, अब देखते हैं हम लोग अनुमंडल, सब डिवीजन। झारखंड में कुल अनुमंडल की संख्या कितनी है? 45। ओके, 45 अनुमंडल है। सबसे ज्यादा अनुमंडल है उत्तरी छोटा नागपुर, और जिला की बात की जाए सबसे ज्यादा अनुमंडल है गिरिडीह में। ओके, उत्तरी छोटा नागपुर कितना हो जाएगा? 13। ओके, ये सबसे ज्यादा है। अब हजारीबाग इसी का हिस्सा है, तो हजारीबाग में अनुमंडल की संख्या कितनी है? दो। ओके, देखिए दो अनुमंडल जो है ये हजारीबाग में है, चतरा में है, बोकारो में है। इसके अलावा संथाल परगना का साहेबगंज हो गया, देवघर हो गया, गोड्डा हो गया। ओके, फिर रांची है, गुमला है, लातेहार में भी दो ही अनुमंडल है। तो ये सब जिले हैं जहां पर दो अनुमंडल है। तो हजारीबाग का जो दो अनुमंडल है, एक है हजारीबाग, दूसरा बरही, दूसरा बरही। ओके, अब देखते हैं हम लोग प्रखंड के लिए। तो बस इसमें आप नंबर याद रखिए कितने प्रखंड हैं। प्रखंड, अंचल, दो से तीन डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर प्रखंड और अंचल ये दोनों की संख्या इक्वल नहीं है। तो जहां पर इक्वल नहीं है वहां आपको बताया जाएगा, जहां पर इक्वल है वहां दिमाग नहीं लगाना है। ओके, तो प्रखंड, अंचल। झारखंड में कितने प्रखंड हैं?
झारखंड में 264 प्रखंड, 264 अंचल है। ओके, इसलिए ऑब्लिक लिखा गया है। इसमें हजारीबाग जो जिला है इसमें प्रखंड की संख्या कितनी है और अंचल की संख्या कितनी है, तो 16 ईच। हजारीबाग कितना है, 16 है। ओके, अब हम लोग देखते हैं जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन होता है, जैसे कि ग्रामीण स्थानीय प्रशासन, फिर शहरी स्थानीय प्रशासन। ओके, इसको देखते हैं। ग्रामीण स्थानीय प्रशासन में ग्रामीण स्थानीय प्रशासन, देखिए प्रखंड जो है वो कितने, 264, जितने प्रखंड है उतने पंचायत समिति हैं। पंचायत समिति कितने हैं, 264। ओके, मतलब जितने प्रखंड है उतने पंचायत समिति, जहां जितना प्रखंड है उतना पंचायत समिति रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो हजारीबाग है वहां कितना पंचायत समिति होगा, 16। ओके, कितना होगा, 16 होगा, मतलब जो प्रखंड की संख्या है। ओके, अब इसमें क्या है कि जो नोटिफाइड एरिया है, नोटिफाइड ब्लॉक जो है उसकी संख्या कितनी है पूरे झारखंड में, तो पूरे झारखंड में जो अधिसूचित प्रखंड है, अधिसूचित प्रखंड ये है 132। प्रखंड कितना हो गया, 132। इसी को हम लोग अगर देखते हैं जिला के रूप में, अधिसूचित जिला कितना, नोटिफाइड डिस्ट्रिक्ट कितना है। ओके, अधिसूचित जिला ये कितना है, तो ये टोटल 16 है। ओके, अब 16 में 13 जो है वो संपूर्ण है, मतलब कंप्लीट, 13 संपूर्ण रूप से है और 3 जो है ये आंशिक रूप से है। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया जैसे कि किसी डिस्ट्रिक्ट में अगर आंशिक, किसी डिस्ट्रिक्ट को अगर बोला जा रहा है कि वो आंशिक जिला है, उसका मतलब ये हुआ कि सभी प्रखंड उसके अधिसूचित नहीं है। संपूर्ण का मतलब ये हुआ कि उस जिला का सभी प्रखंड जो है अधिसूचित प्रखंड है। ओके, यहाँ 16 हो गया। जो अधिसूचित जिला नहीं है, कितने नहीं है, 8। ओके, तो ये जो 8 जिला है इसमें कौन कौन से जिले हैं, देखिए नॉर्थ छोटा नागपुर में टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, 7। ये 7 के 7 इस वाले कैटेगरी में आ जाएगा, मतलब पूरा का पूरा उत्तरी छोटा नागपुर जो है ये नॉन नोटिफाइड वाले में आ जाता है। एक और बच रहा है तो संथाल परगना का देवघर।
तो अलग से अब यहाँ पर याद नहीं करना आपको, बस इतना समझ लीजिए कि एक उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल कंप्लीट, संथाल परगना का देवघर, इसको मिलाकर के अधिसूचित नहीं है, बाकी जितने बसते हैं वो सभी क्या है, अधिसूचित हैं। ओके, विलेज पंचायत जो है, विलेज पंचायत झारखंड में कितने हैं? झारखंड में टोटल है four three four five five, four three four five. Hazaribagh में कितने हैं? हजारीबाग में टोटल टू फिफ्टी सेवन है। ओके, गांव कितने हैं? देखिए ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि झारखंड में टोटल गांव कितने हैं। ओके, अगर यहाँ पर आप सेंसस का रिपोर्ट देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि झारखंड में जो गांवों की संख्या वो है बत्तीस हज़ार तीन सौ चौरानवे। कितना? बत्तीस हज़ार तीन सौ चौरानवे। ये किसका रिपोर्ट हो गया? सेंसस का। ओके, एक बार ये क्वेश्चन आया था तो उसमें जो ऑप्शन था और जिसको सही किया गया था वो था बत्तीस हज़ार छः सौ बीस। बत्तीस हज़ार छः सौ बीस ये आया हुआ है, इसलिए आप ध्यान में रखिए। लेकिन यही चीज़ आप इकोनॉमिक सर्वे में देखेंगे तो कितना मिलेगा आपको? ये मिलेगा बत्तीस हज़ार सात सौ सत्ताईस। ये इकोनॉमिक सर्वे 2022 से 23 में मेंशन किया गया है। ओके, तो नेक्स्ट टाइम अगर विलेज वाला क्वेश्चन आता है तो ये बत्तीस हज़ार छः सौ बीस हो सकता है नहीं दे, सात सौ सत्ताईस दे दे, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। कोई एक ही ऑप्शन में मिलेगा, सारा ऑप्शन में नहीं मिलेगा। ओके, ये हो गया। शहरी क्षेत्र से संबंधित जो प्रशासनिक इकाई है उसको हम लोग देख लेते हैं। शहरी प्रशासनिक इकाई, इसमें एक नगर निगम है, हजारीबाग नगर निगम। ये टोटल जो झारखंड में नगर निगम है ये कितने हैं? नौ है। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में कितना बताया गया? बारह बताया गया है। ओके, हजारीबाग, हजारीबाग नगर निगम, इसकी स्थापना कब होती है? 2015 में। साथ में आपको ये भी याद रखना है कि ये जो हजारीबाग नगर निगम है ये 1886 में ही नगर पालिका बना था। नगर पालिका, नगर निगम, ये सभी जो हैं ओके, मैं बता रहा था कि हजारीबाग नगर निगम जो है 2015 में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन अठारह सौ छियासी में ही ये नगर पालिका बनाया गया था। ओके, ये हो गया। इसके बाद हम लोग देखते हैं अब इसमें इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो हैं, जैसे कि वाटरफॉल हो गया, गर्म जल कुंड हो गया, इस तरह के जो प्लेसेस हैं इसको देखते हैं। गर्म जल कुंड, तो यहाँ पर सबसे पहले नाम आता है सूरज कुंड का, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, सूरज कुंड, तो सूरज कुंड जो है ये कहाँ पर है? हजारीबाग के बरकट्ठा प्रखंड में आता है। ये ये बरकट्ठा प्रखंड में आता है। इस सब डिवीजन में आता है बरही, इसलिए कहीं कहीं आप देखेंगे बोला जाता है कि सूरज कुंड जो है ये बरही में, बरही अनुमंडल है, आता है प्रखंड कौन सा क्षेत्र है? बरकट्ठा। ओके, इसका जो टेम्परेचर है सेंटीग्रेड में 88.5 डिग्री सेंटीग्रेड होता है एवरेज। ठीक है, फ़ारेनहाइट में एक रेंज आप याद रखिएगा 169 से लेकर 190 डिग्री फ़ारेनहाइट। हालांकि 88.5 को जब आप कन्वर्ट करेंगे फ़ारेनहाइट में तो ये 191 के आसपास आता है। तो ये रेंज आप याद रखेंगे। और ये भारत का सर्वाधिक गर्म जलकुंड माना जाता है। ठीक है, ये जो सूरज कुंड है सिर्फ यही नहीं है, वहाँ पर यहाँ पर टोटल पांच गर्म जलकुंड हैं। ओके, तो ये जो पांच गर्म जलकुंड है ये कौन कौन से हैं? एक तो खुद सूरज कुंड हो गया, सूरज कुंड हो गया। इसके अलावा राम, लक्ष्मण, सीता, राम लक्ष्मण सीता, ब्रह्म या ब्रह्मा जलकुंड। टोटल कितने हैं? टोटल पांच। ओके, टोटल पांच हॉट स्प्रिंग गर्म जलकुंड है। सूरज कुंड के अलावा और कौन कौन सा है हजारीबाग में? एक टाइगर है, tiger hot spring, tiger hot spring, ये बराकर नदी में है। कहाँ पर है ये? बराकर नदी में है, बराकर नदी के नज़दीक है, उसके तट के नज़दीक है। फिर पिंडार कुंड, पिंडार कुंड, हरहद, ये सब इंपॉर्टेंट ये हॉट स्प्रिंग हो गया। जलप्रपात, जलप्रपात में एक बोकारो वाटरफॉल है, बोकारो वाटरफॉल। बोकारो वाटरफॉल जो ये बोकारो नदी पर है। बोकारो नदी वही जो कि कोनार की सहायक नदी है। बोकारो नदी हजारीबाग से ही निकलती है और कोनार से जाकर मिल जाती है। ओके, फिर बंदरचुआ वाटरफॉल, बंदरचुआ वाटरफॉल ये महुदी पहाड़ पर है। ओके, फिर डुमारो वाटरफॉल, डुमारो वाटरफॉल ये भी महुदी पहाड़ पर ही है। बंदरचुआ, डुमारो ये जो है एक दूसरे के आसपास है। ठीक है, ये वाटरफॉल है। इसके बाद रिवर देखते हैं हम लोग, नदी। नदी हजारीबाग से बहुत सारी नदियों का उद्गम होता है, जैसे कि बराकर। ये जो बराकर नदी है ये हजारीबाग से ही निकलती है, हजारीबाग के पद्मा से निकलती है, हजारीबाग के ये पद्मा से निकलती है और दामोदर की सबसे बड़ी सहायक नदी है ये। ठीक है, इसके अलावा बरसोती नदी है, बरसोती नदी है, ये हजारीबाग से ही निकलती है। ओके, इसका ओरिजिन हजारीबाग ही है। इसके अलावा एक कोनार नदी हो गया, कोनार नदी, इसका भी ओरिजिन हजारीबाग ही है। इसके बाद बरसोती हो गया, कोनार हो गया, एक बोकारो नदी, कोनार की सहायक जो है बोकारो नदी, जमुनिया, जमुनिया, ओके, जयंती, जयंती और पथरो ये अजय नदी से मिलती है देवघर में, याद है? ओके, जयंती हो गया। फिर मोहाने, इसको मोहाना भी कहते हैं, मोहना या मोहाने। ओके, ये जितनी नदियां आपने देखा ये सभी का ओरिजिन कहाँ है? हजारीबाग। ओरिजिन हजारीबाग है। ओके, अब सिंचाई से संबंधित जो परियोजनाएं हैं उसको भी देख लेते हैं हम लोग, ये सब भी एग्जाम में आता है। मध्यम सिंचाई परियोजना, यहाँ पर मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट नहीं है, मध्यम सिंचाई परियोजना, तो इसमें एक है केशो, केशो जलाशय परियोजना। ठीक है, जलाशय परियोजना लिखा रहेगा, इसका मतलब ये है कि वहाँ पर डैम बनाया गया है, यह डैम है। ओके, जलाशय परियोजना ये हजारीबाग कोडरमा दोनों के लिए है। तो जब कोडरमा आप पढ़ेंगे तो वहाँ भी ये केसो जलाशय परियोजना आपको पढ़ने को मिलेगा। केसो नदी पर है ये, उन्नीस सौ बिरासी में स्टैब्लिश हुआ था, उन्नीस सौ बिरासी में स्टैब्लिश हुआ था। हजारीबाग और कोडरमा दोनों के लिए है ये। ठीक है, उसके बाद भैरवा जलाशय परियोजना, भैरवा जलाशय परियोजना, सलैया, सलैया जलाशय परियोजना। ओके, ये ये जो ईयर है तो मैं रहने देता हूँ, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है मुझे। ओके, बस ये याद रखिए कि हजारीबाग कोडरमा ये दोनों के लिए है। ओके, फिर पंचखेरो है, सलैया जलाशय परियोजना जो है आ, ये बरसोती नदी पर है। ठीक है, ये जो है बरसोती नदी पर है। इसका जो है, इसका भी 1982 है, 1982 है, तो एक ध्यान में थोड़ा सा रखिएगा। ओके, सलैया बरसोती नदी पर है। उसके बाद पंचखेरो, पंचखेरो जलाशय परियोजना ये हजारीबाग कोडरमा दोनों के लिए है, हजारीबाग कोडरमा दोनों के लिए है। कोनार जलाशय परियोजना, कोनार ये 55 की ही परियोजना है, 1955। ओके, लेकिन अभी भी कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शन होता ही रहता है। जमुनिया जलाशय परियोजना ये इसके पहले स्टैब्लिश हुआ है 1954 में। ओके, ये है। अब इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट टूरिस्ट प्लेसेस हैं इसको हम लोग देखते हैं। टूरिस्ट प्लेसेस तो एक पद्मा फोर्ट है, पद्मा किला, पद्मा फोर्ट ये जो है अब ये झारखंड पुलिस ट्रेनिंग सेंटर बन चुका है, झारखंड पुलिस ट्रेनिंग सेंटर बन चुका है। ओके, रामगढ़ राजवंश की ये आखिरी राजधानी है। इचाक से ट्रांसफर किया गया था पद्मा, ब्रह्मदेव नारायण सिंह के द्वारा। ओके, बाई ब्रह्मदेव नारायण सिंह। क्या किया गया था? इचाक से राजधानी पद्मा किया गया था। ये लास्ट कैपिटल है, ये जो है लास्ट कैपिटल है। ओके, पद्मा फोर्ट हो गया। इसके बाद मेगालिथ, ये फेमस है हजारीबाग का। इसका जो है नेशनल लेवल पर तो नाम होता ही होता है, इंटरनेशनल लेवल पर भी नाम होता है। मेगालिथ, मेगालिथ का मतलब क्या हो गया? बड़ा पत्थर, बहुत ही बड़े आकार का पत्थर। ओके, मेगालिथ ऑफ हजारीबाग बोला जाता है। बड़े बड़े पत्थर हैं, एक ग्राउंड है वहाँ पर बड़े बड़े पत्थर हैं। तो तीन जगह ये पाया गया है। ओके, ये जो है तीन जगह पाया गया है। कहाँ कहाँ पाया गया है? एक है पंकरी बरवाडी, पंकरी बरवाडी, दूसरा बानादाग, तीसरा चानो गांव। ये जो मेगालिथ है ये खगोल से संबंधित है, एस्ट्रोनॉमी से संबंधित है। ओके, इक्विनॉक्स का जब समय होता है तो यहाँ काफ़ी भीड़ लगती है। इक्विनॉक्स मतलब, इक्विनॉक्स मतलब जब दिन और रात बराबर हो जाए। ये जनरली कब होता है? बीस इक्कीस मार्च को और बाईस तेईस सितंबर को होता है। ओके, ये जो मेगालिथ है ये एक खगोल वैज्ञानिक थे सुभाषिस दास, उनके द्वारा खोजा गया था। बाई सुभाषिस दास, इनके द्वारा जो है ये खोजा गया। ठीक है, एक टेम्पल है यहाँ पर जिसको बोलते हैं बनासो मंदिर, एक तीर्थ स्थान है ये बनासो मंदिर। ये क्या है? तीर्थ स्थान है। माँ भगवती का मंदिर ये माना जाता है, इसको महामाया मंदिर भी कहते हैं। ये जो है बाणासुर एक शिव भक्त थे, उनके द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। फिर करजन ग्राउंड है, करजन ग्राउंड, ये जो करजन ग्राउंड है इसका नाम अब चेंज कर दिया गया है, इसको स्टेडियम भी बोलते हैं। इसका नाम क्या कर दिया गया है अब? वीर कुंवर सिंह स्टेडियम, वीर कुंवर सिंह स्टेडियम। ओके, यहाँ पर डियर पार्क भी है, हिरन पार्क। क्या नाम है हिरन पार्क का? चंद्रपुरा हिरन पार्क एंड दामोदर घाटी हिरन पार्क। ओके, ये हो गया। यहाँ पर जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वो कब स्टैब्लिश हुआ है? 1976 में। हजारीबाग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये पूरा नाम लिख ही दे रहा हूँ मैं यहाँ पर, वन्य जीव अभ्यारण्य। ओके, ये जो है 1976 में स्टैब्लिश हुआ है और इसका एरिया कितना है? एरिया एग्जाम में आता है, आपने देखा था jpsc में पूछा था, 186.25 स्क्वायर किलोमीटर, लेकिन जो इंपॉर्टेंट होंगे उसी का एरिया पूछा जाएगा। ठीक है, 186.25 स्क्वायर किलोमीटर, 76 में जो है ये स्टैब्लिश हुआ था। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट शिक्षण संस्थान है उसके नाम देखते हैं हम लोग अब। शिक्षण संस्थान कौन कौन से इंपॉर्टेंट शिक्षण संस्थान है? विनोबा भावे यूनिवर्सिटी, ये जो है 1992 में स्टैब्लिश हुआ है, 17 सितंबर उन्नीस सौ बानवे। रांची विश्वविद्यालय से अलग करके इसको स्टैब्लिश किया गया था। ओके, फिर शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज, ये जो शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज है ये 2019 में स्टैब्लिश हुआ था। कब? 2019 में। उस समय इसका नाम था हजारीबाग मेडिकल कॉलेज। इसको जो है 2020 में नाम चेंज किया गया, शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज। तो दोनों चीज़ें आप याद रखेंगे। ओके, फिर एक डेंटल कॉलेज है जिसका नाम है Hazaribagh college of medical science and hospital. ये क्या है? डेंटल कॉलेज है, ये डेंटल कॉलेज है। ओके, एक आयुर्वेदिक कॉलेज है, कितना हो जाएगा? Fourth number, D S.
Ayurvedic college. Okay, engineering college में एक है, इसका नाम है यूसेट, शॉर्ट में बोलते हैं university college of engineering and technology. ये क्या है? प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज है। ओके, फिर आई ए आर आई शॉर्ट में बोलते हैं, ये है क्या? Indian agriculture research institute, research institute. ये जो है कहाँ है? बरही में है और 2015 में स्टैब्लिश हुआ है। ठीक है, फिर मृदा, मृदा शोध संस्थान, soil research institute. Okay, central rainfed upland rice research station, upland rice research station, इसको एन आर आर आई बोलते हैं और ये आई सी ए आर का ही पार्ट है। 1980 में ये इस्टेब्लिश हुआ था, 1980 में क्या हो गया ये, ये इस्टेब्लिश हुआ था। ठीक है, यहाँ पर एक लॉ कॉलेज भी है जिसका नाम है Rajendra law college, Rajendra law college. Okay, जो पदमा वाला इलाका है वहाँ पर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया है और उसके लिए पुलिस एकेडमी स्टैब्लिश किया गया है, झारखंड पुलिस एकेडमी। ओके, ये हो गया। बीएसएफ ट्रेनिंग सेंटर भी है यहाँ पर, BSF training centre and school. जिस तरह से नेतरहाट आवासीय विद्यालय, जिस तरह से नवोदय आवासीय विद्यालय होता है, जिस तरह से सैनिक आवासीय विद्यालय होता है, उसी तरह से एक है इंदिरा गांधी आवासीय विद्यालय ये कहाँ है? झारखंड में, हजारीबाग में है आवासीय विद्यालय। और ये जो है 1984 में स्टैब्लिश हुआ है। कब? 1984 में स्टैब्लिश, ठीक है। इसके बाद दे, देखते हैं हम लोग संत कोलंबा के लिए, संत कोलंबस, संत कोलंबस कॉलेज। ये जो है ये आयरलैंड के डबलिन यूनिवर्सिटी के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। कब? 1895 में, डबलिन यूनिवर्सिटी आयरलैंड। ओके, 1896 में, 1896 में ये कलकत्ता विश्वविद्यालय से जो है इसको मान्यता दिया गया है, एफिलिएशन बाय कलकत्ता यूनिवर्सिटी। इसके जो फर्स्ट डीन थे उनका नाम भी आप याद रखेंगे, फर्स्ट डीन जे ए मुर्रे। ठीक है, ये हो गया। फॉरेस्ट की बात की जाए हजारीबाग में फॉरेस्ट, तो झारखंड में जो फॉरेस्ट की स्थिति है वो क्या है? परसेंटेज में 29.76% है। ओके, फिगर में 23,721 स्क्वायर किलोमीटर। ये इस बार एग्जाम में आया था फिगर में, इसलिए दोनों याद रखिए, फिगर परसेंटेज। ओके, अब फॉरेस्ट जो है अगर हजारीबाग के लिए देखा जाए, हजारीबाग के लिए तो इसका जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो कितना है? Three triple five area, geographical area ये कितना है? 3555 स्क्वायर किलोमीटर। ओके, यहीं अगर हम लोग देखें फॉरेस्ट, ये जो लगभग साढ़े तीन हज़ार का एरिया है इसमें फॉरेस्ट कितना है? तो ये है तेरह सौ तिरसठ, तेरह सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। मतलब परसेंटेज कितना हो जाता है ये? 38.35%। ओके, ये हो गया फॉरेस्ट। अब यहाँ जो इंपॉर्टेंट मिनरल्स है इसके बारे में देखते हैं हम लोग।
मिनरल्स, तो लौह अयस्क, अब सोचें कि लौह अयस्क कहाँ आ गया यहाँ पर, जिसके लिए सिंहभूम फेमस है वो है हेमाटाइट। मैग्नेटाइट जो है वो पलामू वाले एरिया मिलता है और कुछ हद तक हजारीबाग में भी मिलता है, जो कि इस बार एग्जाम में आया था मैग्नेटाइट का। तो लौह अयस्क का मैग्नेटाइट वाला पार्ट, मैग्नेटाइट ये पलामू में है, लातेहार में है, गुमला में है और हजारीबाग में है, और हजारीबाग में है। ओके, ये लौह अयस्क हो गया। टीन जो है सबसे ज़्यादा यहीं पर मिलता है टीन। टीन के मामले में हजारीबाग जो है नंबर एक पर है। अब हजारीबाग में ये कहाँ मिलता है? तीन स्थान आप याद रखेंगे, सिमरन टांडी, बिहरा और चपलाई बोलते हैं या चपलाड, ऐसी ऐसे ही कुछ नाम है, चपलाई। ओके, रफ में याद रखिए ये तीन स्थान का नाम। टंगस्टन, टंगस्टन में भी हजारीबाग का स्थान एक है। टंगस्टन हजारीबाग जो है नंबर एक पर है। उसके बाद अबरक, अबरक के मामले में नंबर एक है कोडरमा, उसके बाद स्थान आता है गिरिडीह का और तीसरे स्थान पे है हजारीबाग। तो ये जो है नंबर तीन पर है। यही तीनों क्षेत्रों में पाया जाता है, हजारीबाग, कोडरमा और गिरिडीह। चूना पत्थर सिर्फ पलामू में नहीं है, और भी एरिया में पाया जाता है झारखंड का, उसमें हजारीबाग भी शामिल है। तो जो चूना पत्थर है, पांचवा नंबर चूना पत्थर, ये हजारीबाग के बरकट्टा में और दौसिर में पाया जाता है। ओके, हजारीबाग, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं जो इकोनॉमिक सर्वे से इंपॉर्टेंट डेटा है, ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे का important data, important data from economic survey 2022 से 23 या फिर 23 से 24, इन दोनों को कवर किया जा रहा है, ठीक है। तो एक स्कीम है जिसको बोलते हैं अमृत, क्या होता है ये? Atal mission, Atal mission for rejuvenation, rejuvenation and urban transformation, urban transformation. तो ये जो है ये 2015 में स्टैब्लिश हुआ था। ओके, और इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि जो अर्बन एरिया में जो बेसिक नीड है उसको इम्प्रूव करके वहाँ के लाइफ स्टाइल की क्वालिटी को इम्प्रूव करना। और ये वैसे सिटी में जो है अप्लाई किया जाता है यह स्कीम जहाँ की जनसंख्या कम से कम 1 लाख हो। 1 लाख से ऊपर वाली जनसंख्या में इस मिशन को जो है लागू किया गया है। ओके, इसमें जैसे कि पार्क हो गया, ठीक है, पानी की व्यवस्था करवाना, सौंदर्यकरण, तो ये सब जो है कूड़ा कचरा को मेंटेन करना, ठीक है, ग्रीन स्पेसेस को अपग्रेड करना, तो ये सब कुछ काम होते हैं। तो ये जो स्कीम है झारखंड के 7 शहर को इसमें चुना गया है। Okay, 7 city of Jharkhand. Okay, अब इसमें कौन-कौन शामिल है? इसमें जो 7 शहर हैं ये है धनबाद, रांची, देवघर, हजारीबाग, आदित्यपुर, कितना हुआ? 5 ही हुआ ना, चास और गिरिडीह, चास और गिरिडीह। तो ये जो है ये सरायकेला खरसावां के लिए याद रखेंगे आप, और ये बोकारो के लिए याद रखेंगे। तो ये जो 7 शहर हैं ये अमृत स्कीम में सेलेक्टेड है। इसके बाद इकोनॉमिक सर्वे में ही एक डेटा दिया हुआ है कि कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर एसटी पॉपुलेशन का एक डिस्ट्रीब्यूशन है कि 10 से कम परसेंट है, 10 से 25% का फिगर है, 25 से 40 है। तो इसको देखते हैं हम लोग। ये है percentage of ST population. Okay, मतलब कोई डिस्ट्रिक्ट है तो उसके पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जनसंख्या शेड्यूल्ड ट्राइब की है या नहीं है। ओके, तो फिगर जो है लेस देन ये दस परसेंट से कम, फिर दस से पच्चीस परसेंट, पच्चीस से फोर्टी परसेंट, फोर्टी से फिफ्टी फाइव परसेंट, फिफ्टी फाइव से सेवेंटी और सेवेंटी से ज़्यादा मोर देन सेवेंटी परसेंट। ओके, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ मैं less than less than ten percent. तो यहाँ पर एक चीज़ तो आप कंफर्म हो जाएंगे कि सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा है तो इसमें खूंटी और सिमडेगा का नाम आता है, इसमें खूंटी सिमडेगा आ जाएगा। फिफ्टी फाइव से सेवेंटी में गुमला, पश्चिम सिंहभूम, लोहरदगा आएगा। ओके, ये लिख ही दे रहा हूँ मैं, याद रहेगा। खूंटी और सिमडेगा। फिफ्टी फाइव से सेवेंटी में गुमला, पश्चिम सिंहभूम और लोहरदगा। इसमें रांची नहीं आएगा, रांची में फिगर ज़्यादा है, परसेंटेज ज़्यादा खूंटी में है। ओके, ये आपने पढ़ा है ना। फोर्टी से फिफ्टी फाइव ये लातेहार, पाकुड़ और दुमका। ओके, ट्वेंटी फाइव से फोर्टी साहिबगंज, पश्चिम ये पूर्वी सिंहभूम, जामताड़ा, सरायकेला और रांची। दस से पच्चीस में आ जाता है देवघर, बोकारो, रामगढ़ और रामगढ़, गढ़वा और गोड्डा है, रामगढ़, गोड्डा। ओके, अब दस परसेंट से जो कम वाला क्षेत्र है, मतलब जो कम वाला डिस्ट्रिक्ट है, उसमें क्या क्या आ जाएगा। उत्तरी छोटा नागपुर में शेड्यूल ट्राइब की जो जनसंख्या परसेंटेज में वो कम है, जैसे कि सबसे कम मिलेगा आपको कहाँ, कोडरमा में। ओके, फिर चतरा, गिरिडीह, हजारीबाग, धनबाद और पलामू। तो ये सब जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर इनके पॉपुलेशन के हिसाब से शेड्यूल ट्राइब की जो जनसंख्या है वो 10% से कम है। ओके, यहाँ पर आप याद रखेंगे कि जो हजारीबाग है इसमें शेड्यूल ट्राइब का पॉपुलेशन कितना है, 7.02%। ओके, ये एक साथ में पूरा याद करवा दूंगा सीक्वेंस वाइज, ठीक ना। और सबसे अधिक कहाँ है? खूंटी में है सबसे अधिक, ठीक है, सबसे अधिक खूंटी में है। आदिम जनजाति की जब बात की जाए तो आदिम जनजाति में इसमें आप याद रखेंगे कि हजारीबाग के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा असुर आदिम जनजाति है। ओके, जो असुर ट्राइब्स हैं इनका एरिया है गुमला, लोहरदगा, रामगढ़, लातेहार और हजारीबाग। और क्या है? हजारीबाग है। हजारीबाग के लिए आप इसका जो पेंटिंग है ये भी आप याद रखेंगे। कौन सा पेंटिंग फेमस है यहाँ का? सोहराय आर्ट, सोहराय ये फेमस है हजारीबाग। इसके अलावा कोहवर जिसको बोलते हैं, कोहवर ऐसे लिखाता है, कोहवर। ओके, ये दोनों जो है फेमस है। ये हो गया। अब जो इम्पोर्टेंट पर्सन है उनके बारे में देख लेते हैं हम लोग। इम्पोर्टेंट पर्सन बस नाम याद रखिए, कृष्ण वल्लभ सहाय। कृष्ण वल्लभ सहाय ये मेनली बिहार से बिलोंग करते, मतलब इनका जन्म जो है ये बिहार में हुआ था और इनका कार्य क्षेत्र, इवन इनकी मृत्यु भी हजारीबाग में हुई थी। इनके जो पिता थे वो हजारीबाग में दरोगा थे। इनका एजुकेशन में इस, इनका जो एजुकेशन है वो भी हजारीबाग में ही हुआ था, संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग, ठीक है। जितने भी नेशनल मूवमेंट हुए थे जैसे कि असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ओके, भारत छोड़ो आंदोलन, इन सब में ये हजारीबाग क्षेत्र से जुड़े हुए थे। इनके अलावा बजरंग सहाय, सरस्वती देवी, शालिग्राम सिंह, हजारीबाग, चतरा, ये सब एरिया से ये सब जो है आंदोलन करते थे। ओके।
जब नमक सत्याग्रह शुरू किया गया था तो हजारीबाग के खचांजी तालाब में इन्होंने एक सांकेतिक नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा था और नमक कानून का विरोध किया था। ओके, कृष्ण वल्लभ सहाय ये जो है इन्हीं के बदौलत, मतलब इनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा है रांची में जो एचईसी इस्टेब्लिश हुआ है, सैनिक स्कूल जो तिलैया में इस्टेब्लिश हुआ है, तो इनका बहुत ही बड़ा योगदान है। इवन बोकारो स्टील प्लांट के इस्टेब्लिशमेंट में भी इनका हाथ है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। फिर सरस्वती देवी, सरस्वती देवी ये भी जो है राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ी हुई थी और जब भी फीमेल फ्रीडम फाइटर का नाम आता है झारखंड से तो इनका सबसे पहले नाम आता है, सरस्वती देवी। ओके, फिर इनके बाद हजारीबाग के ही क्षेत्र से साधना देवी भी राष्ट्रीय आंदोलन को लीड करती थी। साधना देवी, चाहे असहयोग आंदोलन हो, भारत छोड़ो आंदोलन हो। ओके, साधना देवी जब कृष्ण वल्लभ सहाय के द्वारा नमक आंदोलन शुरू किया गया था खचांजी तालाब में नमक बनाकर, तो उनके साथ साधना देवी भी शामिल थी। साधना देवी, सरस्वती देवी, ये सभी जो है शामिल थी। ओके, फिर एक है सरला देवी, सरला देवी, तो वही है कि राष्ट्रीय आंदोलन को ये जो है लीड कर रही थी हजारीबाग के क्षेत्र से। और बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस हुआ था। बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का दो सम्मेलन झारखंड में हुआ, एक पंद्रहवां हुआ है, एक सिक्सटीन्थ हुआ है। जो फिफ्टींथ है वो पलामू में हुआ है, सिक्सटीन्थ ये कहाँ हुआ है, हजारीबाग में। तो हजारीबाग में जो बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस हुआ था सिक्सटीन्थ अधिवेशन, उसकी अध्यक्ष थी सरला देवी। ओके, तो ये सभी नेशनल मूवमेंट से जुड़ी हुई थी। तो ये सभी जो है, ये सभी क्या है, फ्रीडम फाइटर हैं, फ्रीडम फाइटर। ओके, फिर आप याद रखेंगे एक है पंकज कुमार रजक, पंकज कुमार रजक ये स्पोर्ट्स पर्सन है, हॉकी से संबंधित है पंकज कुमार रजक। और साउथ एशियन गेम्स 2016 जो कि गुवाहाटी में हुआ था, इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। ओके, 2022 का जो एशिया कप था जकार्ता में हुआ था जो, उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। अच्छा, जब क्रिकेट की बात होती है तो क्रिकेट में एक फीमेल प्लेयर है जिनका नाम है शुभलक्ष्मी शर्मा, वो हजारीबाग से बिलोंग करती हैं। एक ही फीमेल प्लेयर हैं जिन्होंने नाम कमाया है नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर। ओके, तो उनका भी नाम यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। सिक्स्थ।
शुभलक्ष्मी शर्मा, ये जो है इंटरनेशनल क्रिकेट प्लेयर रह चुकी हैं। ओके, इन्होंने अपना जो पहला टी ट्वेंटी है वो 2012 में खेला था। 2012 में ही ओडीआई ऑस्ट्रेलिया के साथ, और टेस्ट पहला अपना टेस्ट मैच जो है वो 2014 में इंग्लैंड के साथ इन्होंने खेला था। ठीक है, ये हजारीबाग से बिलोंग करती हैं। अब मैंने जो आपको पढ़ाया है, ठीक है, इसी तरह से आप सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए अगर आप पढ़ लेते हैं, अच्छे से लेक्चर को देखते हैं, रिवाइज कर लेते हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम के कवर हो जाएंगे। बिल्कुल फैक्चुअल है सब कुछ, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वही सारे टॉपिक इसमें कवर करवाए गए हैं। ठीक है, तो ये तो हजारीबाग का था। इसी तरह से सभी 24 डिस्ट्रिक्ट को हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ये मैंने कहा कि ये पेड क्लास का ही लेक्चर है, लेकिन ये सभी 24 डिस्ट्रिक्ट यूट्यूब पर भी अपलोड अपलोड किए जाएंगे। इसका जो पीडीएफ है, आप चाहे पेड क्लास में एनरोल्ड हो या ना हो, एप्लीकेशन से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ, इसका पीडीएफ जो है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha.